ये है विविध भारती।
Ujale Unki Yadon Ke. Ujale Unki Yadon Ke.
नमस्कार। Ujale Unki Yadon Ke इस कार्यक्रम में आपके साथ अपनी यादों के उजाले बांट रही हैं जानी मानी फिल्म अभिनेत्री शशिकला। तो लीजिए सुनिए फिल्म अभिनेत्री शशिकला से कमल शर्मा की लंबी बातचीत पर आधारित इस कार्यक्रम की दूसरी कड़ी।
देखिए, मीना जी के साथ काम फर्स्ट टाइम, अशोक कुमार, प्रदीप कुमार, मीना जी और मैं तो स्ट्रगल करने वाले आर्टिस्ट। तो पहले दिन जब मीना जी के साथ काम आया तो सब लोग नर्वस, क्या पता नहीं ये औरत कितने रिटेक करने वाले, क्या मालूम। और लंबे लंबे डायलॉग, मेरे ख्याल है डेढ़ सौ दो सौ फीट का मेरा, अम, शॉट था।
जी।
मैंने कहा शशिकला, हम्म, मीना जी हैं, हाँ ठीक है, मैं भी कोई कम नहीं हूँ, मैं भी करके दिखाऊंगी। यही अपने मन को समझाया मैंने। फर्स्ट टेक ओके, क्लैप्स मिले मुझे। मीना जी जरा नाक से बोलती थी, अल्लाह आपने तो इतना अच्छा शॉट दिया। मैंने कहा जी थैंक यू थैंक यू, बहुत अच्छा शॉट दिया, बहुत अच्छा शॉट दिया है। और आरती जब रिलीज हुई तो इतने फैंस मेरे बने कि जितने हिंदुस्तान के अवार्ड्स हैं, जर्नलिस्ट अवार्ड्स वगैरह सब मिले, जिसमें फिल्म फेयर का है, जिसमें बंगाल एसोसिएशन का वो है, और यहाँ के जितने अवार्ड्स थे सब मुझे मिले।
जी।
और तब से मैं स्टार बन गई।
तो कैसा लगा जब, जब ये किसी कलाकार को खबर आती, जाहिर है कि वो तो बल्लियों उछलने लगता है, और एक लंबा फासला स्ट्रगल का तय करने के बाद में जब विजय करीब आती है, कामयाबी करीब आती है, तो बहुत प्रसन्न होता है। तो आपको जब इसकी खबर लगी, आपके रोल को बहुत पसंद किया गया है, अ, पहली बार ये इस तरह का आपको रिस्पॉन्स मिला था, कैसा लगा था?
जी जी, बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा, बहुत खुशी भी हुई। मगर एक बात दुख की हुई कि जैसे जैसे मैं ऊपर चढ़ती गई एज ए स्टार, मेरी फैमिली लाइफ ख़राब होती गई। और ये मेरे साथ ही नहीं, सही कई लोगों के साथ ऐसे हुआ है। तो दुख भी था, खुशियाँ भी थी।
मगर
बच्चों को टाइम नहीं दे पा रहे, घर को टाइम नहीं दे पा रहे हैं।
दे नहीं पा रही थी। मेरे हस्बैंड ने बहुत उनका ध्यान रखा, बच्चों का बहुत ध्यान रखा। I am grateful to him क्योंकि मैं एक तो बोर्डिंग में बच्चे पढ़ते थे, जब भी छुट्टियाँ आती थी और उन दिनों में मैं तीन तीन शिफ्ट करती थी, इतनी बिज़ी थी मैं।
क्या बात है।
उन्होंने बहुत ध्यान रखा। और बेसिक जो लड़कियों को रहना चाहिए, मेरे माता पिता का तो मेरे ऊपर था ही, मगर मेरे हस्बैंड ने उनको तौर तरीके जो है उन्होंने सिखाया।
ऐसी एक बेटी को कैसे बहू दूसरे घर की बनना है और दूसरे घर की बहू जब हम अपने घर में लाते हैं उसको कैसे बेटी बनाना है, ये भारतीय परिवारों में ये संस्कार दिए जाते हैं। और आपकी एक फिल्म भी आई थी तीन बहुरानियाँ, मैंने देखी वो फिल्म,
जी जी। हाँ हाँ, अरे बाप रे, या, या।
है ना?
ये एक्चुअल मेरे साथ ऐसे हुआ है। हाँ भाई, वो शशिकला फिल्म एक्ट्रेस आ रही है तो घर को जरा सजा वजा के रखो।
जी जी।
वाकई ये बहुत रियलिटी है, अभी भी ऐसे ही चलता है। कोई कोई फिल्म स्टार आने वाला हो तो सब लड़कियां या लड़के अपने घर को साफ सुथरा रख के बहुत बढ़िया कपड़े वपड़े पहन के उनके सामने जाएंगे।
जी जी।
ये अभी भी चलता है,
हाँ, जो 365 दिन में नहीं होता वो एक दिन में होता है।
जो एक दिन में हो जाता है। बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा शशि जी, इसमें पृथ्वीराज कपूर साहब भी थे।
हाँ, मैंने पापा जी के साथ मैंने काम किया है।
तो पापा जी के बारे में मैं ज़रूर जानना चाहूँगा क्योंकि या तो उनके परिवार से जुड़े लोग बताते हैं, ये आज मैं, मुझे बहुत दिनों के बाद में मौका मिला है कि मैं आपसे उनके बारे में कुछ जानूं।
पापा जी के साथ, और जहाँ तक मेरा ख्याल है, एक मेरी पिक्चर बन रही थी नागपंचमी,
जी।
और पापा जी के साथ मैंने एक ही सीन किया है।
जी।
और उसमें वो एक अस्सी साल की बुढ़ी बन के उनके सामने आती है।
जी।
तो पापा जी की कमाल की बात, सुबह, क्योंकि सुबह नौ बजे से वो सेट पे बैठे हुए थे और मैं सेट पे गई हूँ तीन बजे, जो सुबह से मेरा मेकअप चल रहा था।
जी जी।
अब तो बहुत कुछ मेकअप वगैरह ऐसे आए हैं, तो वो मेकअप दादा है ना, ये प्याज के छिलके होते हैं, लहसुन के छिलके होते हैं, वो चिपका चिपका के उसके सारे रिंकल्स दिखाते थे।
हम्म हम्म।
मगर पापा जी ने कभी ये नहीं कहा कि मैं सुबह से बैठा हूँ। ये उनकी ग्रेटनेस है।
क्या
और पापा जी की मैं जब छोटी थी तो उन दिनों में ओपेरा हाउस में उनके प्लेस बड़े चलते थे।
जी। दीवार, पठान।
तो दीवार, हाँ, मैंने उनकी दीवार पिक्चर देखी थी।
जी जी।
और तब से मैं राज साहब की भी फ़ैन थी, शम्मी जी की भी फ़ैन थी और काफ़ी उनके प्लेस देखे हैं।
हाँ। अच्छा, अम, अ, राज कपूर साहब के साथ में आपने किसी फिल्म में काम किया?
एक एक में मैंने काम किया था, मुझे याद है, क्योंकि ये जो हमारे राज जी का क्या था कि अगर मैं आपके ऑपोजिट शॉट दे रही हूँ तो जो मुझे फेस ऐसे उनके आँख में आँख डाल के शॉट देना चाहिए।
जी। हम्म।
तो मैं वैसे ही काम करती थी। मेरे साथ आशा जी थी। तो आशा पारेख, उन्होंने उनके नज़र, नज़रों से नज़र मिला के उन्होंने शॉट रिहर्सल किया।
जी।
कह नहीं नहीं नहीं, तुम ऐसे मत करो, मेरी तरफ़ देख के तुम शॉट दो। बहुत कमाल के ग्रेट आर्टिस्ट हैं और उनके एक पिक्चर थी बरसात,
जी।
उसमें मुझे बुलाया गया था, मगर पता नहीं किस वजह से मैं उसमें काम नहीं कर सकी और निम्मी जी ने वो रोल किया था। और उसके बाद कई सालों के बाद इनकी एक पिक्चर आई थी, क्या नाम है, संजीव कुमार उसमें हीरो थे और मैं मैरिज ब्यूरो का काम कर रही थी। आपको याद है कुछ?
राज कपूर साहब की फ़िल्म।
हाँ, बैनर उनका था और उसमें ये रणधीर भी थे।
जी।
आ,
अम, एक तो जवानी दीवानी नहीं नहीं।
नहीं नहीं नहीं, डबल रोल संजीव कुमार करते हैं उसमें, मुझे याद नहीं आ रहा है।
अम, अरे मुझे ध्यान नहीं आ रहा।
उसमें मैंने काम किया था।
अच्छा पर as a director as a person
Great as a person मेरा इतना मिलना उनसे हुआ नहीं है, मगर क्या आर्टिस्ट, क्या डायरेक्टर, क्या उनकी पर्सनालिटी।
जी नहीं। शशि जी जब आप अपने इन साथियों की या वो लोगों की फ़िल्में देखती हैं, आप भी इनमें से किसी की फ़ैन रही होंगी? किसी का काम मतलब देख के सामने कि भाई मैं ये एक जैसे सपना सामने साकार हो जाता है कुछ ऐसी बात।
वही तो देखिए ना, जब मैं दादा मुनि के साथ काम कर रही थी तो मैं छोटी थी ना, तो आ, मेरे पिताजी मुझे पिक्चरें बहुत दिखाते थे, मगर वो ये कहते थे अच्छी बातें पिक्चर से निकाल लेना, बुरी बातें नहीं लेना।
जी।
तो दादा मुनि की पिक्चरें मैंने झूला है और कई सारी पिक्चरें मैंने देखी।
अछूत कन्या जाने कौन कौन सी फ़िल्मों में जी जी।
अशोक कन्या वो मैंने नहीं देखी, कई सारी कंगन वगैरह ये पिक्चरें मैंने, किस्मत मैंने उनकी देखी।
किस्मत हाँ। जी।
तो जब दादा मुनि के साथ काम करने के लिए मिला तो,
<laughs>
और फिर दिलीप साहब,
हाँ दिलीप साहब की भी बात करेंगे। मैं, मैं <laughs>
मैं आपसे ये शांताराम जी के बात में बताऊं, तीन बत्ती चार समय मैं, निरूपा, स्मृति विश्वास और शीला रमानी।
जी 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 जी।
अच्छा, हम लोग तो बिगड़े हुए स्टार थे, मगर जब वहाँ पे पता चला कि नौ बजे सेट पे आपको तैयार रहना है, आना है, तो हम सब सुंदरियाँ तैयार होके जाते थे।
जी।
और करेक्ट नौ बजे अन्ना साहब की गाड़ी पोर्च में आके खड़ी रहती थी और नौ बजे स्टार्ट रिहर्सल, इतना डिसिप्लिन। और तीन बत्ती चार रास्ता, तो ये कॉमेडी पिक्चर थी, पता नहीं आपने देखी है या नहीं।
जी।
इसे गाने सुने हैं।
ऐसा ऐसा अन्ना साहब ने एटमॉस्फेयर बनाया था कि सभी हँसते ही रहते थे, मजाक वगैरह चलता था और सब स्टाफ हैरान होता था कि अन्ना साहब इतने स्ट्रिक्ट, मगर सेट पे देखो तो आज हंस रहे हैं, आर्टिस्टों के साथ बातें कर रहे हैं, मजाक चल रहा है।
जी।
तो वो तो एक तीन बत्ती चार रास्ता की बात हुई। उसके बाद उन्होंने मुझे सुरंग में काम दिया। रिहर्सल तीन महीने में हमारे रिहर्सल, वहाँ पे ये तरीका ही था, प्रभात का ही सेम थिंग, हर एक के हाथ में स्क्रिप्ट और सारे रिकॉर्डिस्ट हैं, डायरेक्टर हैं और ये सब बैठे हुए हैं, आर्टिस्ट भी बैठे हुए हैं। मैं तो हम लोग सुरंग की शूटिंग के लिए कोल्हापुर गए और वहाँ जो अन्ना साहब की ख़ास बात ये कि उन दिनों में तो बहुत ही मेरा रंग साफ था, एकदम गोरा, और वो जो पत्थर काटने वाली औरतें होती हैं वो मेरा रोल था, और पगली का रोल, पागल और लड़की का रोल। तो उनकी गाड़ी चार बजे मुझे लेने आती थी होटल पे और छः बजे तक मेरा मेकअप चलता था। अन्ना जी जैसे ही छः बजे आते थे, हम लोग उनकी गाड़ी में बैठ के चलो शूटिंग के लिए। और अन्ना जी करीब ग्यारह बजे तक शूटिंग करते थे, फिर टॉप लाइट आती थी वहाँ पे।
जी।
ग्यारह बजे से फिर अन्ना साहब हमारे साथ ही लंच खाते थे। ये नहीं कि अन्ना साहब हैं, ये है, हाँ वहीं पे ये कुक वगैरह साहब लेके जाते थे, भाकरी पिठलं है ना, कोल्हापुर में सब महाराष्ट्रियंस यही खाने वाले।
लंच वहाँ बनता था कि बनवाया जाता? अच्छा। अच्छा। हाँ।
और फिर दो बजे तक आराम करना, उसके बाद तैयार हो के तीन बजे सेट पे, फिर पाँच बजे तक हम काम करते थे।
जी।
तो फर्स्ट डे मेरा जब काम आया तो करीब छः सात मैंने रिटेक किए, पैकअप। क्या हुआ? नहीं अन्ना साहब मेरे से ये रोल नहीं, पगली का रोल था, मेरे से ये रोल नहीं हो रहा, मैं क्या करूँ? क्या हुआ? मैंने कहा ओम जी बोलते हैं कि अन्ना साहब को बोलो या तो रिहर्सल लें या तो किसी और आर्टिस्ट को लें। काय तुला काम करायचं की नाही ते मला सांग, तुझी इच्छा है कि नहीं? ऐसे डांट के बोलो। हाँ अन्ना, आँख से आँख में मिला नहीं सकती थी उनके पैर में से। अन्ना मुझे काम तो करना है मगर मला जमत नहीं अन्ना। बोले अरे मैं पत्थर को भी पानी पत्थर से भी पानी निकाल सकता हूँ, तू करेगी ना?
क्या बात है।
मैंने कहा चल कल शूटिंग करते हैं। तो मेरा फर्स्ट ओपनिंग शॉट, पेड़ पे मैं लटकी हूँ, ये मेरा इंट्रोडक्शन शॉट, और करीब दस बारह फीट के ऊपर लटकाया मुझे। हाँ ये तुम्हारा इंट्रोडक्शन शॉट है और पागलों के तम, तरह तुमने हंसना है, कूदना है और यहाँ से वो इतने दूर तक जाना है।
मैंने कहा अच्छा अन्ना साहब ठीक है। मैंने दिया शॉट। देने के बाद जो मैंने गई काट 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 तालियाँ मिली मुझे, क्या, क्या कमाल का शॉट देना दिया है। और उसके बाद तो मेरा काम बहुत ही अच्छा होता रहा। और एक बात और कि
अपने अपने जो जो उनके काम करने वाले थे ना केवल स्टार फ़िल्म की जो दूसरे लोग थे टेक्नीशियंस थे उनका कैसे ख्याल रखते थे वो? सबका? एक जैसे
सबके साथ जैसे उनके शरीर के ये सारे पुर्जे हैं, आर्टिस्ट पूरा एक परिवार सेट, जब तक अन्ना साहब सेट पे हैं।
परिवार का मुखिया होता है।
पैकअप के बाद तो उनकी पर्सनालिटी बिल्कुल अलग होती थी, तब वो होते थे वी शांताराम। मैं आपको एक किस्सा सुनाऊं, उस पिक्चर में मेरा रेप किया जाता है और रेप का शॉट वो लेना चाहते थे, तो बाकी के जो काम के लोग थे उतने ही लोग सेट पे थे और ऐसा एटमॉस्फेयर उन्होंने बनाया था कि वाकई इस लड़की का रेप हुआ है।
जी। जी।
और वहाँ का जो क्या ठेकेदार, वो ऐसे उनको उल्लास जी ने वो रोल किया था, ऐसे उनको खड़ा किया और दो पैर ऐसे उनके ऐसे फैलाए हुए हैं और वहाँ से कैमरा रखा हुआ है और मैं लेटी हुई हूँ और दिखा के मैंने कुछ नहीं पहना था ऊपर, अरे कपड़ा रखा था, जैसे शा, शा, शॉट स्टार्ट होता है और मैं चिल्लाती हूँ, एकदम से मेरा ये कपड़ा निकल जाता है, ये मेरी बॉडी खुली नज़र आती है।
जी, वाह। जी। जी।
बाद में सेंसर ने वो रखा नहीं, तो इस तरह एटमॉस्फेयर रखते थे।
जी जी।
बोलिए,
बहुत ही ऑफ़ बीट और मैं समझता हूँ कि बहुत ही प्रोग्रेसिव सिनेमा भी दिया उन्होंने। अब
देखिए उस ज़माने में क्या उनकी टेक्निक थी बोलिए। जो मेरे सुरंग के जो टाइटल्स थे, लोग टाइटल्स देखने आते थे। दो बातें, एक तो मेरा बैनर लगा हुआ था नाज में, तब नया नाज खुला था, तो जैसे वो लटकी हुई है, एक वो मेरा बैनर देखने आते थे और एक मेरा ये टाइटल्स, जैसे क्या कहते हैं उसको, three D three D effect दिया था,
जी। जी। okay. जी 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 जी
पत्थर तोड़ने वालों का धूम करके पत्थर जाता है और बाद में टाइटल्स आते हैं, ऐसे बहुत कमाल के।
ओहो और
बिमल दा की मैं आपको बात सुनाऊं,
बिमल दा पे आएँगे लेकिन उसके पहले चूँकि शांताराम साहब की हम बात करेंगे उन्होंने न केवल लोगों का मनोरंजन किया बल्कि अपनी फ़िल्मों के माध्यम से समाज को एक दिशा दी और समझ दी और ख़ासतौर से कुछ ऐसे टॉपिक्स भी जो उस ज़माने में समाज के अगेंस्ट जो समाज की दकियानूसी परंपराएँ थी चाहे वो दहेज की समस्या हो, उस समय तो बहुत विकराल हुआ करती थी, चाहे विधवा विवाह की बात हो।
मैसेज दिया है, सही कहा है आप। हाँ। जी जी। बहुत था बहुत था। कुंकू उनकी पिक्चर दुनिया न माने।
हाँ। तो मैं समझता हूँ कि क्योंकि फ़िल्म करोड़ों लोगों तक पहुँचती है, एक किताब भी शायद उतना असर नहीं करती क्योंकि वो एक पाठक पढ़ता है, लेकिन एक साथ करोड़ों लोगों तक सिनेमा पहुँचता है और उसका मैसेज लोगों के जब दिलो दिमाग में बैठता है तो समाज बदलता भी है।
जी जी।
तो आप ये ज़रूर मानेंगे कि समाज को बदलने में और ख़ासतौर से एक रचनात्मक परिवर्तन में उनका बहुत बड़ा योगदान है।
बहुत बहुत बड़ा हाथ है। उस ज़माने में देखिए उनकी कुंकू पिक्चर दुनिया न माने।
जी जी।
ये कौन सी पिक्चर थी उनकी?
स्त्री एक आई हाँ।
स्त्री नहीं, हिंदू मुस्लिम के दो फ्रेंड्स होते हैं, वो भी बहुत कमाल के, शेजारी, पड़ोसी।
जी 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 पड़ोसी पड़ोसी पड़ोसी।
पड़ोसी पड़ोसी, क्या कमाल की पिक्चर है। उस तरह उन दिनों के उनके टेक्निक देखिए।
आप देखिए ओपन जीएल का जो कॉन्सेप्ट था, दो आँखें बारह हाथ।
जी जी, कमाल का कमाल का।
जी मैं समझता हूँ कि इतने बड़े फिल्मकार को एक किताब में ना तो समेटा जा सकता है, ना इस कार्यक्रम में समेटा जा सकता
मैं उनको बहुत मिस करती हूँ अन्ना जी को।
है। आपके माध्यम से हमारे सुनने वाले जो हैं उनको भी कम से कम इन लोगों की शख्सियत के वो पहलू मालूम पड़ेंगे जो दुनिया जानती नहीं है।
जी जी।
तो सेट पर जैसे अब आप शांताराम जी की बात करें, आप सबको वो अपने बच्चों की तरह जैसे ट्रीट करते
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। एक मेरा शॉट था कि वो आदमी मुझे रेप करता है। उन्होंने कहा कि देखो शशि, तुम्हारा रेप हुआ है। लॉन्ग शॉट वो लगाते हैं और क्लोज, लॉन्ग से वो क्लोज में आती है और आके, क्योंकि वो बोल नहीं सकती, पागल होती है, तो ऐसे चिल्लाती है, चिल्लाहट में वो बताती है कि मेरा रेप हुआ है।
जी।
तो उन्होंने मुझे कहा कि तुम सोचो कि सबसे ज़्यादा तुम जिसको नफ़रत करते हो ना, उसको याद करो तुम। और वो मैंने शॉट दिया उनको। पहाड़ पे थी मैं, ऐसे ऊंचाई पे, लो कैमरा था और पता नहीं मैं कैसे बच गई। मैं नीचे गिरने के बजाय मैं इस तरफ गिर गई, बेहोश हो गई मैं।
ओ
तो तीन दिन शूटिंग उन्होंने की नहीं। फिर उन्होंने मुझे समझाया कि हाँ, इतना खो जाओ तुम, मगर उसके साथ थोड़ा प्रेजेंस ऑफ माइंड भी होना चाहिए। समझो अगर तुम नीचे गिर जाती तो क्या होता। ये सारी छोटी छोटी चीज़ें वो सीखने लायक।
जी जी जी। पर ये जो डिसिप्लिन है, मैं समझता हूँ कि वो आपकी पूरी ज़िंदगी में भी आया और
हाँ, अभी भी मैं कहीं भी जाती हूँ, I am very punctual. Shooting हो या पार्टी हो, पार्टी तो मैं बहुत कम जाती हूँ, और किसी के यहाँ मुझे अगर इनवाइट किया है, हर एक सब जानते हैं कि she is very punctual.
जी। जी जी। लेकिन वो आपके चेहरे पे भी नज़र आ रहा है और आप अपने नाम को भी सार्थक कर रही हैं। मैं अपने सुनने वालों से अपना अनुभव ज़रूर बांटना चाहूँगा कि मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि मैं उस शख्सियत के सामने बैठा हूँ, उससे बात कर रहा हूँ, जिनके न जाने कितने कितने रोल मैंने देखे हैं और बहुत ही वही नूरानी चेहरा, बिल्कुल तेजस्वी चेहरा और वही रौनक है।
शशि जी मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि मैं आपसे इस प्रोग्राम के ज़रिए बात कर रहा हूँ।
दादा मुनि का आप यकीन नहीं करेंगे, दादा मुनि दो तीन दिन के बाद उनकी डेथ हुई। मैं, मुझे ख़ास बुलाया गया, सारा दिन बैठे रहे, बातें करते रहे, लग रहा था कि अंदर से बहुत दुखी हैं वो। उसके बाद जैसे टूटे हुए हैं।
टूटे भी हैं जिससे।
कॉमेडियन ओम प्रकाश जी, चंद्रशेखर हमारे जो आर्टिस्ट, उनके घर में पार्टी थी और ओम जी, ओम प्रकाश कॉमेडियन, मेरे हस्बैंड ने, ओम जी, ओम प्रकाश जी
जी। जी जी जी। जी। उनके बारे में कोई ज़्यादा मालूमात मिलती नहीं, कोई ज़्यादा जानकारी नहीं।
बहुत रोए, कहने लगे Shashi I am very lonely, I am very lonely. उसके बाद पता चला he is no more. Second third day.
क्योंकि उनका जो फ्यूनरल हुआ था अशोक जी का, दादा मुनि का, मैं उसमें गया था और तब आँखों को यकीन ही नहीं हो रहा था कि एक पूरा का पूरा इतिहास जो है वो एक अध्याय बंद होने जा रहा है।
हम्म जी।
कहीं आ, हमने उनको एक बैरिस्टर के रूप में देखा है, आ, कहीं एक बहुत ही संजीदा पिता के रूप में। मुझे ऊँचे लोग का वो या, उनकी फ़िल्म याद आती है, इसमें बहुत ही कड़क वो पुराने रिटायर्ड ब्रिगेडियर कर्नल होते हैं, उसका रोल किया।
हम्म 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 हम्म।
मैं और भी बहुत सारे स्टार्स के बारे में जानना चाहता हूँ, लेकिन इसके पहले मैं गुरुदत्त साहब के बारे में एक बात पूछना चाहूँगा, क्योंकि वो भी जब हम बात करते उसी मयार के, उसी कद के फिल्मकार माने जाते रहे।
जी जी। गुरु को मैं जानती थी, मगर उनके साथ काम करने का मौका नहीं मिला।
जी।
विमल दा के साथ मैंने काम किया, वहाँ का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था।
हाँ हाँ।
ऋषिदा के साथ मैंने काम किया, वहाँ का भी एक्सपीरियंस बहुत था।
विमल दा के साथ में आपने कौन कौन सी फ़िल्म की?
सुजाता
हाँ, अरे सुजाता, नूतन जी थी उसमें साथ में।
दीदी के यहाँ, वहाँ का मैं किस्सा सुनाती हूँ। जब दादा ने मुझे बुलाया तो कहने लगा कि शशि हमने शूटिंग करना है कल से।
हाँ।
मैंने कहा दादा मेरी तबीयत ठीक नहीं है और डॉक्टर ने मुझे एक महीना आराम करने के लिए कहा है।
जी।
तो कहने तुम चिंता मत करो, कल की शूटिंग करते हैं, उसके बाद मैं तुमको आराम दूंगा। अच्छा, क्या होता था कि बिमलदा दोपहर को आते थे और वहाँ पे सब मराठी आर्टिस्ट, ललिता पवार, सुलोचना बाई, शशिकला, हम तीनों और मरा, हाँ, और उसमें सुनील दत्त पंजाबी, हम लोग सब तैयार होके बैठते थे। दादा आए नहीं, दादा आए नहीं, दादा आए नहीं। और दादा को सनसेट के बाद मूड आता था काम करने के लिए। नूतन की और मेरी बहुत बनती थी, तो
जी। ये ऑन स्क्रीन की ऑफ स्क्रीन?
सेट पे भी, ऑफ स्क्रीन भी मेरे घर पे भी वो काफ़ी आती रही हैं।
जी।
और तो सेट पे जब भी सुनील आते थे हम, मैं और मराठी में बोलते थे, उनका बड़ा मज़ा मज़ाक उड़ाते थे क्योंकि उनको तो मराठी आती नहीं थी। तुम लोग क्या बोलते हो, क्या बोलते? कुछ नहीं कुछ नहीं, उनको बहुत तंग किया हम लोगों ने।
अच्छा।
और वो मुझे ताई कहती थी, मैं उसको दीदी कहती थी।
आप सुन रहे थे सुप्रसिद्ध फिल्म अभिनेत्री शशिकला से कमल शर्मा की लंबी बातचीत पर आधारित इस कार्यक्रम की दूसरी कड़ी। रिकॉर्डिंग इंजीनियर विनय तडवलकर, संयोजन शकुंतला पंडित। इस कार्यक्रम को संपादित और प्रस्तुत किया कमलेश पाठक ने। जरूर सुनिएगा।
Ujale Unki Yadon Ke। Ujale Unki Yadon.